तो आज देखते हैं हम अपनी ऐप के अंदर किस तरीके से इनपुट का फीचर ऐड कर सकते हैं। ये एक छोटा सा प्रोग्राम हमने लास्ट टाइम बनाया था इसके अंदर, और उसके अंदर हमने ये किया था कि ये प्रोग्राम डायरेक्टली चल रहा था, इस पर कैलकुलेशंस तो परफॉर्म हो रही थी, लेकिन ये प्रोग्राम में जो डेटा हम डाल रहे थे ये उसी के ऊपर परफॉर्म कर रहा था। यानी कि इसके अंदर हमने कुछ वेरिएबल्स लिए थे शॉर्ट एंड करके, और फिर हमने उनके अंदर कुछ वैल्यूज़ को असाइन कर दिया था। फिर हमने इसके अंदर कुछ और वेरिएबल्स लेके इसका आउटपुट बनाया था, फिर कुछ प्रोसेसेस बनाए थे हमने इसको, और फिर इसकी परसेंटेज निकाल के हमने ये आउटपुट ले लिया था। लेकिन इस प्रोग्राम में इशू ये है कि ये आउटपुट दे रहा है, कैलकुलेशंस परफॉर्म कर रहा है, सब कुछ कर रहा है, लेकिन ड्यूरिंग प्रोग्राम एग्जीक्यूशन जो है ये इनपुट नहीं ले रहा है यूज़र से। मतलब मैं ये चाह रहा हूँ कि मैं विंडोज़ के मार्क्स भी डालूँ और जो भी मार्क्स मैं इसके अंदर सब्जेक्ट के डालूँ वो इसको टोटल कर दे और परसेंटेज कर दे। तो प्रोग्राम तो हमारा बना हुआ है, सिर्फ इसके अंदर इनपुट का फीचर कैसे ऐड करना है वो अब हम देखते हैं। इनपुट लेने के लिए सबसे पहले हम ज़रा एक क्लास अलग से बना लेते हैं, थोड़ा इनपुट को समझ लेते हैं कैसे काम करता है। तो यहाँ पे हम हैश इंक्लूड कर लेते हैं IO stream जो हेडर फाइल है, और इसके बाद यहाँ पे ले लेते हैं यूजिंग नेम स्पेस std, और फिर इंटीजर मेन कर लेते हैं, ये ब्रैकेट को स्टार्ट एंड ओवर, और यहाँ पे हम सी आउट करके एंड लाइन कर देते हैं, सिस्टम को यहाँ पे हम पास कर देते हैं, और रिटर्न को हम यहाँ पे क्या कर देंगे, ज़ीरो कर देंगे। तो रिटर्न को हमने यहाँ पे ज़ीरो कर दिया, सेव कर दिया फाइल को। क्लास 06 एक टैकिंग इनपुट के नाम से हमने ले लिया इसके अंदर, और यहाँ से हमने प्रोग्राम को रन किया तो सही प्रोग्राम का आउटपुट आ रहा था। अब इनपुट लेने से क्या मतलब होता है, मतलब जैसे कि अगर मैंने एक सी आउट करके एक स्ट्रिंग लिटरल्स को प्रिंट कराना है, ठीक है, तो मैंने लिखा माई नेम, और माई नेम के आगे मैंने खाली छोड़ दिया, सेव कर दिया, तो ये एक स्ट्रिंग है, और ये जब मैं प्रोग्राम का आउटपुट देखूंगा तो ये इसी तरह से माई नेम लिखा हुआ आ रहा होगा, ठीक है। अब माई नेम के अगर कोई वैल्यू दिखानी है तो मैं उसके लिए क्या करता हूँ कि एक तरीका तो एक स्ट्रिंग लिटरल्स के जरिए मैं डायरेक्टली यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है, और इसको रन कर देता हूँ तो वो एज it is लिखा आएगा। और एक दूसरा तरीका ये है कि मैं इसको एक स्ट्रिंग वेरिएबल ले लेता हूँ यहाँ पे फुल नेम के नाम से, और उसके अंदर एक वैल्यू को असाइन कर देता हूँ डायरेक्टली, और उसमें वो वैल्यू लिख देता हूँ, और फिर उस वेरिएबल को इसके आगे आउटपुट पे ले लेता हूँ इस तरीके से, तो फिर जो वेरिएबल में वैल्यू है वो यहाँ पे आ जाएगा, सही है। तो दो मेथड थे, लेकिन इसमें प्रोग्राम जब हमारा रन हो रहा है, यानी कि ये एग्जीक्यूशन जो फाइल है इसके ऊपर, यहाँ पर मैं इनपुट ले नहीं पा रहा, मतलब मैं यहाँ पे जो वैल्यू चाहूँ वो नहीं इनपुट कर पा रहा। तो इसके लिए हमारे पास एक फंक्शन है, जैसे सी आउट फंक्शन आउटपुट के लिए इस्तेमाल होता है, इनपुट के लिए एक फंक्शन इस्तेमाल होता है सी इन। लेकिन उसको कैसे इस्तेमाल करना है जरा हम उसको समझने की कोशिश करते हैं। देखिए CIN function का काम है इनपुट लेना। इनपुट आप whether decimal value, integer value, string कोई भी ले सकते हैं, लेकिन उसको डिफरेंट तरीके से हम इनपुट लेने की कोशिश करेंगे। जैसे कि हमने यहाँ पे फुल नेम एक वेरिएबल ले रखा है, तो मैं इसको यहाँ पे असाइनमेंट के बजाय सिर्फ डिक्लेरेशन मोड पर डाल देता हूँ, ठीक है। इसी तरीके से एक यहाँ पर एक वेरिएबल ले लेता हूँ इंटीजर करके, और या डबल करके एक वेरिएबल ले लेता हूँ, और उसके आगे इसके लिख देता हूँ सैलरी, और ये इस तरह से आ जाएगा। इसी तरह से एक वेरिएबल ले लेता हूँ सपोज टू बी यानी चार करके डिसेबिलिटी के नाम से, और उसको यहाँ पे रख देता हूँ। और फिर इंटीजर करके एक वेरिएबल ले लेता हूँ, suppose to be basic allowance के नाम से ले लेता हूँ उसके ऊपर, और इसको भी यहाँ पे ऐड कर देता हूँ। तो किसी भी टाइप के वेरिएबल में मैंने सबको यहाँ पे डिक्लेरेशन तो डिफाइन तो कर दिया है, लेकिन उसमें असाइनमेंट नहीं करी है। एक बेसिक इनिशियलाइजेशन जो मेरे पास इंटीजर वैल्यूज के लिए है उनको मैं साथ साथ जीरो भी अलाउ कर देता हूँ। तो यहाँ पे इंटीजर हो, लॉन्ग हो, लॉन्ग लॉन्ग हो या फिर शॉर्ट हो, किसी के लिए भी अगर आपको इनपुट लेना है तो ये तीन तरह का इनपुट बन सकेगा। अब इनपुट लेने के लिए आप कैसे कमांड करते हैं, कमांड लिखेंगे cin, और डायरेक्शन जो आप लेस देन लेस देन लगा रहे थे इसके लिए यूज करेंगे ग्रेटर देन ग्रेटर देन इस तरह के, और फिर जिस वेरिएबल के अंदर आपको इनपुट लेना है उसका नाम लिखेंगे आगे, जैसे फुल नेम मैंने आगे दिया आगे, जैसे फुल नेम मैंने आगे लिखा तो यहाँ पे सब कर देंगे। अब आप नोट करेंगे जैसे ही मैं प्रोग्राम को रन करूंगा,
ग्रेटर देन लिखा है।
हाँ इसके आगे ग्रेटर देन ही लिखना है। अब यहाँ पे कुछ स्पेलिंग मिस्टेक थी इसलिए एरर आ गया था मेरा। तो यहाँ पे जैसे ही मैं रन करूंगा प्रोग्राम को तो प्रोग्राम रन हो जाएगा और कर्सर ब्लिंक कर रहा है। It means कि it will asking you कि अब कुछ इनपुट करो। तो अगर आप यहाँ पे इनपुट करते हैं सपोज टू बी ये आप लिखते हैं Rashid, और जैसे ही इंटर करते हैं तो ये आगे इसके आगे प्रिंट कर देगा Rashid. ठीक है, अब यहाँ पर जो मैंने वैल्यू दी Rashid इंटर किया वो गई वेरिएबल के अंदर, और वेरिएबल का आउटपुट मैंने ले रखा था, ये यहाँ पे आउटपुट आ गया। लेकिन इसको थोड़ा और क्लियर करने के लिए हम क्या करते हैं, इससे पहले एक मैसेज प्रिंट करा देते हैं, cout less than less than enter your name, ताकि यूजर को समझ में आए कि मुझे करना क्या है, और उसके आगे इनपुट की कमांड लिखते हैं। सेम मैंने उसकी एक आउटपुट भी लिख रखा है नीचे। इसका काम है फंक्शन का कि ये जो भी वैल्यू है इसकी दिखानी है, और इसको वैल्यू असाइन करेगा cin when जब user during program execution input करेगा। तो यहाँ पे देखिए अब यूजर को थोड़ा क्लियर मैसेज नजर आएगा।
वहाँ पे सेमीकोलन।
ठीक है, तो अब मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ Rashid, तो एंटर कर रहा हूँ तो आउटपुट क्या आ रहा है यहाँ पे Rashid आ रहा है। ओके, अब चेंज करते हैं, आउटपुट कर देते हैं रजा, तो यहाँ पर आउटपुट क्या आ रहा है, रजा आ रहा है। तो इस तरह से आप इनपुट अपना बना सकते हैं। अब सिमिलरली अगर हमें दूसरी चीज़ों पे भी इनपुट लगाना है तो उसको किस तरीके से करेंगे, उसको परफॉर्म करने के लिए हमें दूसरे के लिए भी इस तरह के मैसेजेस बनाने होंगे। जैसे कॉपी कर लेते हैं यहाँ से और यहाँ पर कर देते हैं cout enter your name था, यहाँ पे कर देते हैं एंटर सैलरी। सो वेरिएबल के डायरेक्शन चेंज कर देंगे, cin के बाद हम किस पे रख देंगे, सैलरी वाले वेरिएबल के ऊपर रख देंगे। ठीक है, और फिर यहाँ पे पेस्ट करेंगे और फिर उसको करेंगे एंटर डिसेबिलिटी।
यहाँ लिख देते हैं एनी डिसेबिलिटी, तो इसके लिए हम लिख देते हैं Y yes and no, ठीक है। तो यूजर समझ जाएगा कि मुझे Y लिखना है या इसके अंदर N लिखना है, ठीक है। और इनपुट का डायरेक्शन रखेंगे डिसेबिलिटी वाले वेरिएबल के ऊपर, ठीक है। सेव कर लेते हैं। अलाउंस की अगर बात करें तो यहाँ पे जाके क्लिक करते हैं पेस्ट एंटर अलाउंस, और यहाँ पे जाके हम इसको इस तरह से अलाउंस वाले वेरिएबल को कॉपी करके यहाँ पे इसका इनपुट सेट कर देते हैं। सिमिलरली अब इसका आउटपुट भी इसकी बनाना पड़ेगा, कॉपी कर लेते हैं इसको माई नेम, और बल्कि यहाँ पे सिर्फ लिख देते हैं फुल नेम, एंड then फिर यहाँ पे ले लेते हैं सैलरी, सैलरी, और उसके बाद यहाँ पे क्लिक करके सी आउट कर देंगे लेस देन लेस देन करके, और यहाँ पर हम लगा देंगे suppose to be disability semicolon, और फिर यहाँ पे हम ले लेते हैं सपोज टू बी लास्ट में अलाउंस। सिमिलरली अब वेरिएबल के आउटपुट्स को भी हम चेंज कर लेंगे अपने, तो अलाउंस के आगे अलाउंस ले लेंगे, डिसेबिलिटी के आगे डिसेबिलिटी ले लेंगे, और वो नीचे आएगा सैलरी के आगे सैलरी लेनी थी, ठीक है। तो ये हमारा प्रोग्राम का आउटपुट रेडी है। न्यू लाइंस हमने यहाँ पे ऐड नहीं करी, तो लेस देन लेस देन and L लगा देते हैं सबके अंदर, ताकि ये हमारा हर डेटा है एक न्यू लाइन पे नजर आए। तो यहाँ से हमने सेलेक्ट किया इसको, copy and then paste and then paste and then paste. Okay, अब देखते हैं अपना प्रोग्राम रन करते हैं। तो ये देखिए हम यहाँ पे लिख रहे हैं सपोज टू बी मुसहिफ, सैलरी इनपुट कर दी हमने और एंटर कर दिया। डिसेबिलिटी में मैसेज के जरिए हमने कहा नो, एंटर कर दिया। अलाउंस में हमने कहा सपोज टू बी 25,000, और एंटर करने पे इसका पूरा डेटा हमारे सामने आ गया। फुल नेम जो भी इनपुट किया था, सैलरी जो भी डाली थी, और एनी डिसेबिलिटी भी और अलाउंस भी, ठीक है। तो इस तरह अब यूजर कैपेबल हो गया कि अब वो प्रोग्राम चला के डेटा एंटर कर सकता है और जो भी डेटा वो इसके अंदर डालेगा वो इसके साथ एक्सेप्टेबल होगा। अब इसके अंदर एक प्रॉब्लम आएगा आपको, वो ये आएगा कि अच्छा ये तो हो गया, इसको यहाँ।